Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th economics से फोर्थ chapter के very short question answer, और chapter का नाम है globalisation and the Indian economy. तो देखिए यहाँ पर हम chapter की समरी को ऑलरेडी रीड कर चुके हैं। अगर आपने chapter की समरी को नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से आप chapter को रीड कर सकते हैं। तो देखिए हमारा क्वेश्चन है what globalisation will result into. तो देखिए Globalisation यानी कि वैश्वीकरण से का क्या रिजल्ट होगा। तो देखिए ग्रेट एक्सचेंज ऑफ गुड्स, अगर Globalisation होगा यानी कि वैश्वीकरण होगा, सामान को इंपोर्ट और एक्सपोर्ट किया जाएगा एक दूसरी कंट्री में, तो क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा एक्सचेंज होगा गुड्स का, यानी कि दूसरी कंट्री से जो सामान है वो हमारे देश में आ सकता है, हमारे देश से जो सामान, देश में जो सामान प्रोड्यूस होता है वो दूसरी कंट्रीज़ में जा सकता है, और सर्विसेज भी जनरेट होती है अराउंड द वर्ल्ड, यानी कि पूरे संसार में सामान एक्सचेंज हो सकता है और सर्विस को हम एक्सचेंज कर सकते हैं। आगे बताया गया है transfer of technology and equalisation of prices of same product across the world. तो देखिए जो टेक्नोलॉजी है, एक किसी भी कंट्री में एक अलग टेक्नोलॉजी है, दूसरी कंट्री में किसी चीज़ को लेकर अलग टेक्नोलॉजी है, तो यहाँ पर अगर Globalisation होगा तो टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र भी होगा, और यहाँ पर जो प्रोडक्ट बन रहे हैं, किसी भी कंट्री में जो प्रोडक्ट बनाए जा रहे हैं और सेम प्रोडक्ट है, उनका प्राइस भी सेम होगा। ऐसा नहीं होगा Globalisation की वजह से कि जो प्राइजेज हैं किसी कंट्री में उसके ज़्यादा है कहीं कम है, तो यहाँ पर प्राइस इक्वल होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। तो देखिए in which products small manufacturers were hit hard. तो देखिए किन प्रोडक्ट्स की बात की जा रही है, किन प्रोडक्ट्स में जो स्मॉल मैन्युफैक्चरर्स हैं, प्रोड्यूसर हैं, वो ज़्यादा हिट हो रहे हैं, यानी कि उन पर ज़्यादा मार पड़ रही है, वो ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। तो देखिए कुछ प्रोडक्ट्स के यहाँ पर नाम बताए गए हैं, जैसे बैटरीज है, कैपेसिटर्स है, plastic, toys, tyres, dairy products and vegetable oil. I hope सभी आप जानते हैं, सभी का आपको पता है, हिंदी में बताने की ज़रूरत नहीं है। आर सम एग्जाम्पल्स, ये कुछ एग्जाम्पल है फैक्ट्रीज़ के जहाँ पर स्मॉल मैन्युफैक्चरर जो है काफ़ी ज़्यादा हिट हो रहे हैं, उन्हें ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है कंपटीशन को लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है what has helped in rapid globalisation. तो देखिए अभी हमने पढ़ा Globalisation बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी जो बायर्स हैं वो प्रॉफिट अर्न कर पाएंगे और जो प्रोड्यूसर हैं उन्हें भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होगा, अच्छी अच्छी टेक्निक वहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। तो देखिए क्या चीज़ ऐसी है जो मदद करती है जिससे तेज़ी से Globalisation हो सके।
तो देखिए rapid development of technology and its uses, अगर टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट होगा तेज़ी से और उसका यूज़ होगा तो क्या होगा, ज़्यादा Globalisation होगा, तेज़ी से Globalisation होगा। And removal of trade barriers have helped to achieve rapid globalisation. और ये जो ट्रेड बैरियर्स हैं इनको रिमूव किया जाए, अगर लिबरलाइजेशन किया जाए तो ये चीज़ भी मदद करेगी जिससे कि रैपिडली Globalisation हो सकता है। तो आगे देखते हैं, how can you say that workers job in MNCs are not secure. आप कैसे कह सकते हैं कि वो वर्कर्स, जो वर्कर्स हैं उनका एमएनसीज में जॉब सिक्योर नहीं है। तो देखिए globalisation and pressure of competition, तो ये जो जॉब सिक्योर ना होने का सबसे पहला और बड़ा रीज़न है वो है Globalisation, जहाँ पर हम एक हर एक चीज़ का एक पॉजिटिव इफेक्ट देखते हैं, वहीं पर हम नेगेटिव इफेक्ट भी देखते हैं। तो यहाँ पर जो वर्कर्स हैं बताया गया है उन पर नेगेटिव इफेक्ट जा रहा है। तो देखिए जो Globalisation है और प्रेशर है कंपटीशन का, उससे क्या होगा, जो वर्कर्स हैं उनके जीवन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा, उनका जीवन एकदम बदल जाएगा। तो देखिए faced with growing competition most employers these days prefer to employ workers flexibly. तो जो एम्प्लॉयर्स हैं वो वर्कर्स को एम्प्लॉय देते हैं तो वो ज़्यादा पसंद करेंगे कि जो वर्कर वो काम पर रख रहे हैं ना वो फ्लेक्सिबली रखें। फ्लेक्सिबली का मतलब अपनी मर्ज़ी से वो उन्हें हटा सकें, अपनी मर्ज़ी से उन्हें कभी भी काम पे रख सकें। तो जो एम्प्लॉयर्स हैं कंपटीशन की वजह से वो चाहेंगे कि जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनके पास वो फ्लेक्सिबली काम करें। This means that workers job are no longer secure. इसका मतलब है कि जो वर्कर्स हैं काम कर रहे हैं उनकी जॉब सिक्योर नहीं है। तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is an MNC. MNC क्या है? तो an MNC is a company. MNC क्या है? एक कंपनी है दैट ओन्स और control production in more than one nation, जो एक से अधिक नेशन पर अपना अधिकार रखती है या फिर प्रोडक्शन पर कंट्रोल रखती है। तो देखिए यहाँ पर एमएनसी को हम इस तरह डिफाइन कर रहे हैं कि जो एमएनसी है वो एक कंपनी है जो ऑन करती है या कंट्रोल करती है प्रोडक्शन पर किसी भी एक या अधिक देशों में। ठीक है, तो देखते हैं what was the main channel connecting countries in the past. तो देखिए पास्ट में जो कंट्रीज थी वो एक दूसरे से किस तरह से कनेक्ट थी। तो foreign trade was the main channel connecting countries in the past past. तो देखिए ये जो फॉरेन ट्रेड था ना, इन्हीं की वजह, इसी की वजह से जो कंट्रीज थी पास्ट में वो एक दूसरे से कनेक्ट थी, जुड़ी हुई थी। आगे हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, What are the features of MNCs? MNC के क्या फीचर हैं? तो देखिए इट्स ओन्स प्रोडक्शन यूनिट्स, अभी हमने जाना था ऊपर क्वेश्चन में कि ये जो प्रोडक्शन यूनिट को है उस पर अपना अधिकार रखती है in more than one nation, एक से अधिक राष्ट्रों में। तो आगे देखिए it employs labour from different countries in different production unit. तो देखिए ये रोजगार देती है, जितने भी लेबर्स हैं, वर्कर्स हैं, इनको अलग-अलग कंट्रीज़ में अलग-अलग प्रोडक्शन यूनिट में काम देती है। आगे देखिए what do you understand by the term investment. तो आप इन्वेस्टमेंट से क्या समझते हैं? तो देखिए the money that is spend to buy asset, वो मनी जो किसी भी प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए स्पेंड किया जाता है, जैसे कि वो प्र-, वो प्रॉपर्टी क्या हो सकती है, जैसे कि ज़मीन है, कोई बिल्डिंग है, मशीन है और दूसरा इक्विपमेंट, कोई इक्विपमेंट है, ठीक है, इसको हम इन्वेस्टमेंट कहते हैं। यानी कि हमारा जो मनी है ना उसे हम किसी भी चीज़ को खरीदने में, किसी भी प्रॉपर्टी को खरीदने में, प्रॉपर्टी क्या होती है जिससे हम प्रॉफिट अर्न कर सकें, ऐसी चीज़ को जब खरीदा जाता है उस मनी को हम इन्वेस्टमेंट कहते हैं। Which would later fetch them profit. तो यही बात मैंने बताई है, बाद में उस उस प्रॉपर्टी से उन्हें प्रॉफिट होता है। तो देखिए the latest model of the digital camera, a tab और iPad are available in India now. तो देखिए अब भारत में बहुत सारी डिजिटल, डिजिटल चीज़ें जो हैं देखने के लिए मिलती हैं, लेटेस्ट मॉडल्स देखने के लिए मिलते हैं, चाहे वो डिजिटल कैमरा की बात कर लो, किसी टैब की बात कर लो, आईपैड की बात कर लो, वो इंडिया में अब अवेलेबल है। How is this possible, ये पॉसिबल कैसे है, कैसे पॉसिबल होता है ये? तो देखिए it is possible through globalisation. तो Globalisation की वजह से ये पॉसिबल है। That has made foreign trade of goods and services. और ये जो Globalisation है ना, यही तो फॉरेन ट्रेड करवाता है किसी भी गुड का और सर्विस का। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है what is the most common route for MNCs investment. तो एमएनसीज का इन्वेस्टमेंट का बिल्कुल ही कॉमन सा तरीका क्या है? तो देखिए वो क्या तरीके अपनाती है, मोस्ट कॉमन क्या है उन तरीकों में से। तो देखिए the most common route for MNCs invest is to buy up local companies. तो उनका कॉमन रूट होता है कि वो जो लोकल कंपनीज है ना किसी भी कंट्री में, उन्हें बाई कर लें, उन्हें खरीद लें, and then expand the production, और फिर प्रोडक्शन को बढ़ा दें। MNCs with huge wealth can do so quite easily. और एमएनसीज के पास काफ़ी धन होता है, काफ़ी पैसा होता है, जिससे वो ये काम आसानी से कर सकती हैं। तो देखिए why had the Indian government put barriers to the foreign trade and foreign investment after independence.
तो देखिए इंडिया की जो गवर्नमेंट थी उन्होंने बैरियर क्यों लगा दिए थे फॉरेन ट्रेड पर और फॉरेन इन्वेस्टमेंट पर इंडिपेंडेंस के बाद? स्टेट एनी वन रीज़न, एक रीज़न हमें यहाँ पर देना है। तो देखिए after independence the Indian government restricted foreign trade. तो इंडियन गवर्नमेंट ने किस पर रोक लगा दी? फॉरेन ट्रेड पर रोक लगा दी बाय पुटिंग बैरियर्स, बैरियर्स लगाकर on protect to protect the domestic producer from foreign competition. तो देखिए उनका मेन पर्पज़ ये था कि वो जो हैं, जो डोमेस्टिक प्रोड्यूसर हैं, अपने ही देश में जो सामान बचा बनाया जाता है, उन्हें जो बनाने वाले हैं उन्हें वो प्रोटेक्ट कर पाए फॉरेन कंपटीशन से। तो देखिए जैसा कि हमने chapter में पढ़ा था, अगर वो कंपटीशन फेस करेंगे और अभी भारत को जैसे आज़ादी मिली थी, नई इंडस्ट्रीज़ लगाई गई थी, तो वो इस सिचुएशन में नहीं थे कि वो किसी से कंपटीशन कर सकें, तो इसीलिए जो बैरियर्स थे वो लगा दिए गए थे। आगे देखिए कहा गया है what do you understand by the term MNC. MNC से आप क्या समझते हैं? सेम क्वेश्चन हम पहले भी पढ़ चुके हैं। ये मल्टीनेशनल कंपनी होती है जिसका कंट्रोल होता है प्रोडक्शन पर एक से अधिक राष्ट्र में। आगे क्वेश्चन कहा गया है why are MNCs attract to India. India की तरफ अट्रैक्ट क्यों होती है एमएनसीज? तो देखिए India has high skilled engineer, India में हाई स्किल्ड इंजीनियर हैं who can understand the technique aspect of production, जो, जो क्या कर सकते हैं, जो बहुत ही आसानी से प्रोडक्शन के एस्पेक्ट की जो तकनीक है उसे समझ सकते हैं। It also has educated English speaking youth, और इंडिया में एजुकेटेड इंग्लिश स्पीकिंग यूथ हैं, यानी कि काफ़ी युवा हैं जो इंग्लिश बोल सकते हैं। Who can provide customer care service, जो कस्टमर केयर सर्विस को प्रोवाइड कर सकते हैं। आगे देखते हैं what lead to availability of greater choice of goods in a market for the consumer. क्या चीज़ ऐसी है जिसकी वजह, जिसकी वजह से जो कंज्यूमर्स हैं, सामान को खरीदने वाले हैं, उनके पास मार्केट में बहुत सारी चॉइस अवेलेबल होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनसे वो चूज़ कर सकते हैं कि उन्हें क्या चीज़ लेनी है। तो देखिए consumer gets greater choice of good because of entry of MNCs. तो एमएनसीज की एंट्री होने की वजह से क्या हुआ, Globalisation हुआ, और इसकी वजह से एक कंट्री से दूसरे कंट्री में प्रोडक्ट को बेचा जाने लगा, जो गुड्स हैं, सामान है, उसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट होने लगा। तो ये जो कंज्यूमर हैं इनके पास सामान दूसरी कंट्री से भी आने लगा। तो देखिए increase in foreign trade and foreign and free trade regulate by international organisation. तो यहाँ पर बताया गया है कि कंज्यूमर के पास बहुत सारी चॉइसेस सामान की किसकी वजह से आती हैं, वो है एमएनसी और वो है फॉरेन ट्रेड, जिसमें क्या होता है, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है वो कहती हैं कि फ्री ट्रेड रेगुलेट किया जाए। तो यहाँ पर देखा आपने दो चीज़ें ऐसी हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और एमएनसीज हैं, जिनकी वजह से जो कंज्यूमर है उनके पास बहुत सारी चॉइसेस होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the most common route of MNC investment. ठीक है, तो देखिए the most common route for in MNC investment is to buy up local companies and then expand production. तो एमएनसीज क्या करती हैं कि वो लोकल कंपनी में इन्वेस्टमेंट करती हैं या उन्हें बाय कर लेती हैं, खरीद लेती हैं और जो प्रोडक्शन है उसे बढ़ा देती हैं। तो यही इनका मेन रूट होता है, मेन मोटिव होता है। आगे देखते हैं how are MNCs able to gain greater profit. तो किस तरह से एमएनसीज बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करती हैं। MNC set up offices and factories for production in region where they can get cheap labor and other resources. तो MNCs का मेन पर्पस होता है कि वो अपनी ऑफिसेज को, अपनी फैक्ट्रीज को ऐसी जगह लगाएँ प्रोडक्शन के लिए जहाँ पर उन्हें सस्ते में कोई भी जो रिसोर्स है वो सस्ते में मिल जाए और उन्हें जो लेबर है वो भी सस्ते में मिल जाए। तो उनका मेन पर्पज़ होता है कि वो ऐसी जगह अपना प्रोडक्शन करते हैं जहाँ पर उनमें उन्हें सस्ते में सब चीज़ें प्रोवाइड हो सकें। This is done so that the cost of production is low. और इसकी वजह से क्या होता है, जो प्रोडक्शन की कॉस्ट होती है वो काफ़ी कम होती है and MNCs can earn greater profit, और इसी की वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है। आगे देखते हैं what is W T O. W T O क्या है? तो देखिए it is World Trade Organization, ये एक वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है which monitors the liberalisation of trade at international level, जो इंटरनेशनल लेवल लेवल पर लिबरलाइजेशन करती है। लिबरलाइजेशन क्या है? ठीक है, to remove trade barrier, trade barrier को हटाना कहलाता है लिबरलाइजेशन, यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट एक्टिविटी पर जो रोक लगाई गई है उसको हटा देना कहलाता है लिबरलाइजेशन। आगे क्वेश्चन है how globalisation has helped to improve living condition of workers in developing countries. तो देखिए डेवलपिंग कंट्रीज़ की यहाँ पर बात की जा रही है, डेवलपिंग कंट्रीज़ में जो वर्कर्स हैं उनकी लिविंग कंडीशन Globalisation की वजह से किस तरह से इम्प्रूव हुई है। ठीक है, तो बताया गया है Globalisation की वजह से जो वर्कर्स हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ के, उनकी जो कंडीशन है वो कैसे इम्प्रूव हुई है। तो देखिए globalisation has helped creating new jobs, globalisation की वजह से नई जॉब्स मिलती हैं in MNCs unit, MNC unit में।
In developing country, developing country में। तो हम कह सकते हैं कि डेवलपिंग कंट्रीज़ में जो एम एन सीज़ हैं उनकी यूनिट में Globalisation की वजह से नई जॉब क्रिएट होती हैं। Thus it has helped in improvement of living condition of the workers in this unit. तो देखिए यही, यही चीज़ मदद करती है कि जो लिविंग कंडीशन है ना वर्कर्स की इन यूनिट में वो इम्प्रूवमेंट हो, वो इम्प्रूवमेंट उन्हीं की वजह से हो सके। तो देखिए what was the main aim of formation of World Trade Organization. तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को बनाने का क्या मुख्य उद्देश्य था? तो देखिए the main aim of formation of World Trade Organization is to liberalise international trade. तो इंटरनेशनल ट्रेड जो किया जा रहा है उस पर जो बैरियर लगाए जा रहे हैं उनको हटाने के लिए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की संस्था को बनाया गया। What role does W T O play to liberalise trade? तो देखिए डब्ल्यू टी ओ क्या रोल प्ले करती है, अ, ट्रेड को लिबरलाइज करने के लिए? तो W T, W T O was started at the initiative of the developed countries. तो डब्ल्यू टी ओ को स्टार्ट किया गया था किसकी पहल पर? जितने भी विकसित देश हैं उनकी पहल पर। उन्होंने ही च-, उन्होंने, उन्हीं की कोशिश थी कि डब्ल्यू टी ओ ऑर्गेनाइजेशन को बनाया जाए। तो देखिए W T O establish rule regarding international trade. तो जो ये संस्था बनी इसने रूल बनाए, उसने नियम बनाए कि ये जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है ना, जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है, उसको लेकर उसने कुछ रूल बनाए। And see whether rules are obeyed और नो। और यही ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम है ये देखना कि ये रूल फॉलो किए जा रहे हैं या फिर नहीं। आगे देखते हैं, what was the far reaching change in the policy made in India in 1991। तो देखिए 1991 में कुछ पॉलिसी लागू की गई थी गवर्नमेंट के द्वारा, उसमें क्यों चेंज किया गया, क्या चेंज वहाँ पर किया गया? तो देखिए इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो पॉलिसी बनाई गई थी उसे 1991 में चेंज कर दिया गया। किसके द्वारा चेंज किया गया होगा? डब्ल्यू टी ओ के द्वारा, एक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो देखिए the far reaching change in 1991 policy was to remove trade barriers. तो ये देखिए 1991 में ये जो ट्रेड बैरियर्स गवर्नमेंट ने लगाए थे, ऊपर हमने क्वेश्चन में पढ़ा था, वो सब हटा दिए गए। ठीक है, तो ये बदलाव किया गया कि वो जो बैरियर्स लगाए हुए थे गवर्नमेंट ने वो उन्हें रिमूव करना पड़ा। आगे देखते हैं, how does liberalisation of trade benefit business. तो देखिए किस तरह से जो लिबरलाइजेशन है वो बिजनेस में बेनिफिशियल होता है, किस तरह लाभकारी होता है। तो देखिए with liberalisation of trade business are allowed to make decision freely.
तो अगर लिबरलाइजेशन होना ट्रेड का, कोई भी व्यापार फ्रीली किया जाए तो जो बिजनेस है वो उसमें कोई भी इंसान, कोई भी कंपनी, कोई भी एमएनसी फ्रीली डिसीजन ले सकती है about what they wish to import और एक्सपोर्ट। वो जो भी कुछ इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करना चाहे वो फ्रीली कर सकती है। तो देखिए लिबरलाइजेशन का यही काम होता है। आगे एक और एग्जाम्पल सा दिया गया है यहाँ पर, क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है। कशिश गारमेंट्स, कशिश गारमेंट्स यहाँ पर एक हम्म, ये किसी कंपनी का नाम हो सकता है या फिर किसी शॉप का नाम भी हो सकता है। Bagged two huge order of supplying jute fibres to US based MNC. तो उसने जो एक ऑर्डर ले लिया यूएस से, किसके बेस पर? एमएनसी के। To reduce its cost of production it hired workers only on temporary base. तो देखिए उसने क्या किया, इसकी कॉस्ट को रिड्यूस करने के लिए कि प्रोडक्शन पर जो पैसा लगा है उसे कम करने के लिए उसने क्या किया, उसने टेम्परेरी वर्कर्स को हायर कर लिया। Which aspect of globalisation it's so, इसमें किस तरह का जो Globalisation है वो देखने के लिए मिलता है, क्या चीज़ यहाँ पर, क्या पहलू यहाँ पर देखने के लिए मिलता है Globalisation का। तो देखिए इट शोज नेगेटिव एस्पेक्ट, तो यहाँ पर नेगेटिव यानी कि नकारात्मक पहलू देखने के लिए मिलता है Globalisation का। As the benefit of the foreign trade is not equally share. और क्या है वो नेगेटिव पहलू कि यहाँ पर जो प्रॉफिट हो रहा है ना, जो बेनिफिट हो रहा है वो इक्वली शेयर नहीं किया जा रहा है। क्यों? The workers do not receive any benefit, क्योंकि जो वर्कर्स हैं ना उन्हें कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है, उनका तो बल्कि लॉस हो रहा है, उन्हें टेम्प्रेरी कर दिया गया है। The major benefit is shared between the MNC and exporting company. तो देखिए यहाँ पर जो शेयर है ना बेनिफिट का, वो दो ही लोगों को मिल पा रहा है, एक तो एमएनसी को और एक एक्सपोर्टिंग कंपनी को। जो लोग मेहनत कर रहे हैं, वर्कर्स हैं, उन्हें इसका कोई भी शेयर नहीं मिल पाता है, जो कि अनफेयर है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो देखिए what is W T O, W T O क्या है? तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इसकी फुल फॉर्म है। इज़ एन इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट, ये एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, संस्थान है, विच एस्टेब्लिश रूल्स, जिसने क्या किया है, कुछ रूल्स लागू कर दिए हैं रिगार्डिंग इंटरनेशनल ट्रेड। किसके बारे में? इंटरनेशनल यानी कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के बारे में। And aim to liberalise international trade, और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि वो सारे जो ट्रेड बैरियर्स हैं उन्हें रिमूव किया जाए। आगे देखते हैं, तो पूरा थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। डब्ल्यू टी ओ क्या है? ये एक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है और इसने जो है आ, कुछ रूल रेगुलेशन बना दिए हैं इंटरनेशनल ट्रेड को लेकर, जिनका एम क्या है कि लिबरलाइज किया जाए इंटरनेशनल ट्रेड को।
देखते हैं why is fair globalisation essential. तो देखिए फेयर यानी कि अच्छा सही तरीके का Globalisation क्यों ज़रूरी है। तो जैसा कि हमने अभी एक क्वेश्चन पढ़ा था ऊपर कि जो वर्कर्स हैं उन्हें तो कोई प्रॉफिट मिल ही नहीं पाता है, तो इसलिए अनफेयर है। तो देखिए fair globalisation would create opportunities for all. अगर Globalisation फेयर होगा तो इससे सभी को मौका मिलेगा। That all ensure that the benefit of globalisation are shared later. और देखिए ये इंश्योर होगा कि जो बेनिफिट होने वाला है ना Globalisation से, वो बाद में सभी को शेयर कर दिया जाएगा। तो आगे पढ़ते हैं, how much did Ford Motors invest in India. तो हमने पढ़ा था ना, एक बीच में एक पैसेज दिया गया था उसके बारे में। तो फोर्ड मोटर ने इंडिया में कितना इन्वेस्टमेंट किया था? तो देखिए Ford Motors came to India in 1995। तो 1995 में फोर्ड मोटर्स जो है भारत आई थी and spend rupees 1700 crore to set up a large plant near Chennai. और उन्होंने चेन्नई के पास एक बहुत बड़ा प्लांट लगाया था और उसमें उन्होंने 700 करोड़ रुपए स्पेंड किए थे। एमसीक्यू में भी पूछा जा सकता है। यहाँ पर तीन क्वेश्चन बन सकते हैं कि कब फोर्ड मोटर आई थी इंडिया में, और पूछा जा सकता है कि कितना पैसा उन्होंने यहाँ पर लगाया था, और पूछा जा सकता है कि कहाँ पर उन्होंने अपना प्लांट एस्टेब्लिश किया था। तो यहाँ पर तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। In which specific industries are MNCs interested. तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सी कुछ मुख्य इंडस्ट्रीज़ हैं, उद्योग हैं जिनमें जो एमएनसीज हैं वो ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। तो देखिए MNCs have been interested in industries such as cellphones, जैसे कि सेलफोन्स हैं, ऑटोमोबाइल्स यानी कि आपके व्हीकल से जुड़ी जितनी भी चीज़ें हैं वो, इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़ी जितनी भी चीज़ें हैं, सॉफ्ट ड्रिंक है, फास्ट फूड है और सर्विसेज। सर्विसेज जैसे आईटी सेक्टर में हम बात करें, कॉल सेंटर की अगर बात करें, तो इनमें जो सर्विसेज हैं उनमें वो ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, और बैंकिंग में, और वो भी अर्बन एरियाज़ में। तो देखिए जो एमएनसीज हैं वो इन सब चीज़ों में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। आगे देखिए क्वेश्चन है, what is basic function of foreign trade. Foreign trade के बेसिक फंक्शन यानी कि कार्य क्या हैं? Foreign trade creates an opportunity for the producer to reach beyond the domestic market, market of their own country. तो देखिए फॉरेन ट्रेड से क्या बेनिफिट होता है, क्या फंक्शन है उसका? तो उसका फंक्शन है कि वो जो है अपॉर्चुनिटी देता है, मौका देता है प्रोड्यूसर को कि अपने अपन उनका जो डोमेस्टिक मार्केट है, डोमेस्टिक मतलब उनका जो लोकल मार्केट है, अपनी कंट्री का जो मार्केट है, उसे छोड़कर वो बाहर भी अपने मार्केट को सेटअप कर सकें, तो उन्हें मौका मिलता है कि वो अपने सामान को वहाँ तक, उस मार्केट तक वो पहुँचा सकें। ये होता है फॉरेन ट्रेड की वजह से। आगे देखिए, why are M N Cs setting their customer care centre in India. तो जो एम एन सीज हैं वो अपने कस्टमर केयर सेंटर इंडिया में क्यों सेट कर रहे हैं? तो देखिए, M N Cs are setting up their customer care centre in India due to availability of cheap skilled labour, क्योंकि वहाँ पर उन्हें जो है लेबर मिल जाते हैं, सस्ते में मिल जाते हैं और स्किल्ड मिल जाते हैं, जो बिल्कुल कुशल होते हैं, and good English speaking people, और अच्छी इंग्लिश बोलने वाले लोग भी यहाँ पर मिल जाते हैं। What are the advantages of products and services produce by M N Cs. तो एम एन सीज के द्वारा जो प्रोडक्ट्स और सर्विसेज प्रोड्यूस किए जाते हैं उन, उनका क्या एडवांटेज है उन प्रोडक्ट्स का? तो देखिए, these products have a large number of well of buyers. तो देखिए, ये जो प्रोडक्ट्स हैं ना, ये खरीदने वालों के लिए बहुत अच्छे होते हैं, बहुत बेनिफिशियल होते हैं। In these industries and new services, new jobs have been created. तो देखिए, इन इंडस्ट्रीज़ में क्या है, नई सर्विसेज होती हैं, नई जॉब्स मिलती हैं, नई जॉब्स जो हैं क्रिएट की गई हैं। Also local companies supply raw material. यहाँ पर जो लोकल कंपनीज है ना, उन्हें भी बेनिफिट होता है कि वो अपना रॉ मटेरियल इन एम एन सीज तक पहुँचाते हैं और अपनी इंडस्ट्रीज़ को पहले से ज़्यादा समृद्ध कर लेते हैं। तो देखिए, जो एडवांटेज है वो क्या है, तीन लोगों को यहाँ पर बताया गया है, बायर को बताया गया है, जो वर्कर्स हैं उन्हें बताया गया है, और बताया गया है कि जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पर रॉ मटेरियल जो है वो प्रोवाइड करती हैं, उन्हें भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। Due to which reason the last model of different items are available within our reach. शायद क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ हुई है, फिर से पढ़ते हैं, ठीक है। ड्यू टू विच रीज़न, किस रीजन की वजह से, क्या कारण है, the latest model of different items, जो डिफरेंट अलग-अलग आइटम्स हैं उनके लेटेस्ट मॉडल अवेलेबल होते हैं, हमारी पहुंच तक होते हैं वो, ऐसा क्यों है, किस कारण होता है ऐसा? तो देखिए, ड्यू टू Globalisation, Globalisation की वजह से the latest model of digital camera, तो जैसे डिजिटल कैमरा की यहाँ पर बात की गई है, उसके लेटेस्ट मॉडल को ले लो, चाहे मोबाइल फ़ोन की बात कर लो, यहाँ पर टीवी की बात कर लो, ये हमारी पहुँच तक है आज तक। आज ये हम जो है उन सब चीज़ों को खरीद सकते हैं। और ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा हुआ है Globalisation की वजह से, क्योंकि दूसरी कंट्रीज से हमारी कंट्री में जो सामान है वो आता है और हमारी कंट्री से दूसरी कंट्रीज़ में जो सामान है वो सेल किया जाता है। तो इसी की वजह से जो लेटेस्ट मॉडल हैं वो मिल जाते हैं आसानी से। आगे देखते हैं different define the term liberalisation. तो लिबरलाइजेशन को हमें एक्सप्लेन करना है।
रिमूविंग बैरियर्स और restriction set earlier by the government. तो देखिए जितनी भी रिस्ट्रिक्शन लगाई गई थी उनको हटाना, जो बैरियर्स हैं ट्रेड पर उनको हटाना, जो गवर्नमेंट ने पहले लगाई थी जब उनका देश जो है डेवलपिंग कंट्री में था, उन उन बैरियर्स को हटा देना कहलाता है लिबरलाइजेशन। ठीक है। What is the basic function of foreign trade? Foreign trade के बेसिक फंक्शन क्या है? आई होप हम पढ़ चुके हैं, बट पढ़ लेते हैं। The basic function of foreign trade is to facilitate movement of good and services between countries. तो देखिए जो फॉरेन ट्रेड है उसकी वजह से क्या होता है, हमें सुविधा मिलती है कि जो गुड्स हैं उनकी मूवमेंट हो सके, यानी कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जा सके, जो सर्विसेज हैं वो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जा सके। वो सेवाएं जो है, जैसा कि हमने अभी लंदन मैगज़ीन के बारे में पढ़ा था कि लंदन मैगज़ीन जो है इंडिया में छप रही है, वापस से लंदन में जा रही है, तो इस तरह से सर्विसेज जनरेट हो रही हैं एक दूसरी, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में। आई होप सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।